तो बच्चों आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे Herons formula in detail और Application. तो आज की इस क्लास को अटेंड कर कर आप सीख पाओगे कि Areas का फॉर्मूला क्या होता है ट्रायंगल्स का Herons formula को यूज़ करके। अगर Herons formula को यूज़ कर कर आपने किसी ट्रायंगल की किसी बेस के ऊपर हाइट कैलकुलेट करनी है तो वो कैसे की जाती है। इसके अलावा किसी Paralleogram के एरिया जो कि बेस इंटू हाइट होता है उसका इस्तेमाल किया जाए या फिर ट्रेपीजियम के एरिया निकाला जाए और उसमें Herons formula कैसे यूज़ होता है। तो देखो बच्चों, इजी वेज एक हमारे इंस्टीट्यूट का नाम है और ये हमारी चैनल का नाम भी है और हमारी वेबसाइट भी। तो आप में से कोई भी अगर हमारे को हमारी क्लासेस को ज्वाइन करना चाहता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉर्म है, आप उस लिंक को क्लिक करके उस फॉर्म को फिल कर लीजिए। तो बच्चों हमारे पास है Herons formula. Herons formula का मेन ऑब्जेक्टिव किसी ट्रायंगल के एरिया को फाइंड आउट करना है जब उसकी तीन साइड्स आपको पता हो। तो आप सबसे पहले हेडिंग लिखो Herons formula और ट्रायंगल बना लो आप ए बी सी, जिसमें एंगल ए के सामने वाली साइड को आप स्मॉल ए लिखो, एंगल बी के सामने वाली साइड को आप स्मॉल बी लिखो और एंगल सी के सामने वाली साइड को आप स्मॉल सी लिखो। अब दोस्तों इसमें आपके पास एक चीज़ निकाली जाती है जिसको पेरीमीटर का हाफ या सेमी पेरीमीटर बोलते हैं, या आप इसको एस लिख सकते हो। तो ये जो एस होता है, एस is equals to इस ए का, बी का, सी का हाफ होता है, मतलब A plus B plus C upon में टू, ये सेमी पेरीमीटर होता है। इस सेमी पेरीमीटर का यूज़ कर कर आप ट्रायंगल ए बी सी का एरिया अगर निकालोगे तो फॉर्मूला होता है स्क्वायर रूट के अंदर एक बार आप एस लिखोगे, फिर आप एस माइनस ए लिखोगे, फिर आप एस माइनस बी लिखोगे और एस माइनस आप सी लिखोगे। तो पहले आप सबसे पहले इस ट्रायंगल को ड्रॉ करो, एस को लिखो और एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला आप नोट कर लो। अब देखो बच्चों, हमने सबसे पहला क्वेश्चन लिया जिसके अंदर आपको ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट करना है जिसकी साइड्स आपको छब्बीस सेंटीमीटर, अट्ठाईस सेंटीमीटर और तीस सेंटीमीटर आपको गिवन है। बच्चों मैं जिस बुक को यूज़ करके चल रहा हूँ वो ऐसी निज़ावन की बुक है, बहुत अच्छी बुक है और उसके अंदर बहुत अच्छे इसके असाइनमेंट्स गिवन है। तो बच्चों छब्बीस, अट्ठाईस और तीस सेंटीमीटर ये आपके पास में साइड्स हैं ट्रायंगल की और आपको इस ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट करना है। तो बच्चों देखो आते हैं, सबसे पहले आपको जो चीज़ गिवन है तो उसके अंदर आपको फर्स्ट साइड गिवन है छब्बीस, तो आपने लिखा ए कितना आपका छब्बीस सेंटीमीटर, फिर आपने बी लिखा वो कितना है आपका अट्ठाईस सेंटीमीटर, फिर आपने सी लिखा है कितना आपका तीस सेंटीमीटर। तो आपको ट्रायंगल के एक साइड ए, एक साइड बी और एक साइड सी आपको मिल जाती है। अब आप एक सेमी पेरीमीटर निकालोगे जो कि एस होगा, एस होगा इसे छब्बीस, अट्ठाईस और तीस का हाफ, मतलब छब्बीस प्लस अट्ठाईस प्लस तीस अपॉन में टू। इनको जब आप सॉल्व करोगे तो इन तीनों का सम चौरासी आता है। चौरासी को आप टू से डिवाइड करो और आपका आंसर निकलेगा बयालीस। तो पहले आप इतना पोर्शन खुद कर कर देखो, इतना पोर्शन आपसे बड़े आराम से हो जाएगा।
ठीक है बच्चों, अब देखो, अब इसको करने के बाद आप ट्रायंगल के एरियाज के फॉर्मूले पर आओगे। स्क्वायर रूट ऑफ आपने लिखा S, S minus A, S minus B, S minus C. तो आप सबसे पहले लिखो फोर्टी टू, फोर्टी टू में से माइनस ट्वेंटी सिक्स लिखो, फोर्टी टू में से माइनस ट्वेंटी एट लिखो और फोर्टी टू में से माइनस थर्टी लिखो। तो ये तीन चीज़ें आप सबसे पहले नोट करो। अब आपके लिए बहुत सिंपल है, आपने पहले फोर्टी टू लिखा, अब आप फोर्टी टू में से ट्वेंटी सिक्स को माइनस करोगे तो क्या आएगा, आप उसको लिखो। फोर्टी टू में से ट्वेंटी एट को माइनस करोगे क्या आएगा, आप उसको लिखो। फिर फोर्टी टू में से थर्टी को माइनस करोगे आप तो क्या आएगा, आप उसको लिखो। अब आप खुद सोचो, ये जो फोर्टी टू है अगर मैं इसके प्राइम फैक्टर करता हूँ तो इसके प्राइम फैक्टर आएंगे सेवन, टू और थ्री, तो सेवन, टू और थ्री। सिक्सटीन के प्राइम फैक्टर्स आएंगे टू, टू, टू और टू, और फोर्टीन के प्राइम फैक्टर्स आएंगे टू इंटू सेवन, और ट्वेल्व के प्राइम फैक्टर्स आएंगे टू, थ्री या सिक्स, टू या ट्वेल्व। तो आप सबसे पहले फिर एक प्राइम फैक्टराइजेशन इसकी कर लो। अब बच्चों प्राइम फैक्टर्स बनाने के बाद आपको पेयर्स बनाने होते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये सेवन इस सेवन के साथ पेयर बनाकर सेवन बाहर, ये टू इस टू के साथ पेयर बनाकर एक टू बाहर, ये थ्री इस थ्री के साथ पेयर बनाएगा तो थ्री बाहर, फिर उसके बाद में ये टू इस टू के साथ पेयर बनाएगा एक टू बाहर, फिर ये टू इस टू के साथ पेयर बनाएगा एक टू बाहर, और फिर ये टू इस टू के साथ पेयर बनाएगा एक टू बाहर। जैसे कि आप रूट के अंदर पेयर बनाकर बाहर निकालते हो, आप इसे बाहर निकाल लो। ठीक है बच्चों, अब देखो, अब आप अगर सॉल्व करोगे तो सेवन इंटू थ्री और चार बार जब आप टू को मल्टीप्लाई करोगे तो two times two is four, four times two is eight, eight times two is sixteen. तो seven into three into sixteen मतलब three thirty six centimetre square आपका एरिया निकल कर आ जाएगा, जो कि बहुत ईजी है। अब बच्चों मैंने आपको ए बी सी बता दिया, ट्रायंगल की साइज एस निकालना सिखा दिया, ट्रायंगल का एरिया में वैल्यूज़ कैसे पुट करते हैं और फिर उनको सॉल्व कैसे करते हैं। अब इनके ऊपर बेस मैंने आपको ये तीन क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए दिए हैं। इसमें ये फर्स्ट क्वेश्चन जिसमें ए पता है, बी पता है, सी पता है। सेकंड क्वेश्चन में ए पता है, बी पता है, सी पता है। आप इन दोनों क्वेश्चंस को एक बार ट्राई करो। जब आप थर्ड में जाओगे तो आपको ए पता है, बी पता है, लेकिन आपको सी नहीं पता। लेकिन इसी के साथ टीचर ने आपको ट्रायंगल का पेरीमीटर दिया है, वो है फोर्टी टू सेंटीमीटर। तो इसका मतलब ए आपका फोर्टीन है, बी आपका टेन सेंटीमीटर है, सी आपको नहीं पता, लेकिन ए का, बी का और सी का सम फोर्टी टू आपको गिवन है। तो आप इसको यूज़ करके सी फाइंड आउट कर लोगे और फिर ट्रायंगल के एरिया आप कैलकुलेट कर लोगे। तो आप यहाँ वीडियो को पॉज करके पहले आप सबसे पहले इस फॉर्मूला के ऊपर कमांड कीजिए अपनी।
अब देखो बच्चों, अब आप आगे आओगे तो मैं अब आपके साथ कुछ herons formula पर आपकी कमांड बन गई है, तो मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि हीरोन्स फार्मूलाज के पूछे जाते हैं मैं एक बार आपको सिखाता हूँ। बच्चों आपसे सबसे पहला क्वेश्चन जो पुटअप किया गया कि भाई ट्वेल्व किसी ट्रायंगल की साइड्स हैं किसी रेशो में, मतलब साइड्स गिवन नहीं है लेकिन रेशो गिवन है। ये है twelve centimetre sorry twelve is to seventeen is to twenty five का आपको रेशो गिवन है, मतलब फर्स्ट साइड का, सेकंड साइड का और थर्ड साइड का एक रेशो आपको गिवन है ट्वेल्व, सेवनटीन और ट्वेंटी फाइव, और पेरीमीटर आपको गिवन है फाइव फोर्टी सेंटीमीटर, और टीचर आपसे एरिया फाइंड आउट करने के लिए कहता है। तो मैं आपको इसका हिंट दूंगा। ए आपको ट्वेल्व की टेबल में आने वाला एक नंबर है, मतलब ट्वेल्व एक्स है। बी आपके पास सेवनटीन की टेबल में आने वाला नंबर मतलब सेवनटीन एक्स है, और सी आपका ट्वेंटी फाइव की टेबल में आने वाला नंबर मतलब ट्वेंटी फाइव एक्स है। तो जब कभी आपको रेशो गिवन होता है तो एक कॉमन मल्टीपल उनका एक्स होगा, तो ए आपका ट्वेल्व टाइम्स, बी आपका सेवनटीन टाइम्स, सी आपका ट्वेंटी फाइव टाइम्स एक्स का बन गया। मतलब ए आपका ट्वेल्व की टेबल में आने वाला नंबर ट्वेल्व एक्स, बी आपका सेवनटीन की टेबल में आने वाला नंबर सेवनटीन एक्स और सी आपका ट्वेंटी फाइव की टेबल में आने वाला नंबर ट्वेंटी फाइव एक्स बन गया। अब बच्चों इस क्वेश्चन में पेरीमीटर गिवन है आपको फाइव फोर्टी सेंटीमीटर, मतलब ए का, बी का और सी का सम आपको फाइव फोर्टी गिवन है। आप ए की जगह ट्वेल्व एक्स, बी की जगह सेवनटीन एक्स और सी की जगह ट्वेंटी फाइव एक्स पुट कर कर पहले आप एक्स निकालो, एक्स निकाल कर उस वैल्यू को यहाँ पुट करो और आप ए निकालो, आप बी निकालो और आप सी निकालो। जब आपको ए बी सी मिल जाएंगे तब आप उससे ईजिली herons formula का यूज़ करके ट्रायंगल का एरिया फाइंड आउट कर सकते हो। तो बच्चों इसे एक बार कर कर देखो। अब बच्चों आगे चलते हैं। देखो एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए लिया है कि अगर पेरीमीटर एक आइसोसेलेस ट्रायंगल का बत्तीस सेंटीमीटर है तो बच्चों आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो साइड्स इक्वल होती हैं, मतलब पहली साइड ए और दूसरी साइड बी आपके पास इक्वल है। पेरीमीटर एक आइसोसेलेस ट्रायंगल का बत्तीस है, मतलब दो इक्वल साइड्स आपको पता है और एक आपको बेस पता है, और ये जो इन तीनों का सम होगा वो बत्तीस है। पेरीमीटर का मतलब तीनों का सम। अब आपसे कहते हैं इक्वल साइड का जो बेस के साथ रेशियो है वो थ्री टू टू है, मतलब ए और बी बराबर है, तो ए थ्री की टेबल में आने वाला नंबर और बी भी थ्री की टेबल में आने वाला नंबर होगा, और जो तीसरी साइड बेस सी है वो कितना आपके इसमें टू की टेबल में आने वाला नंबर, मतलब टू टाइम्स कुछ होगा। तो आप इस क्वेश्चन में ए की जगह पर क्या लिखोगे थ्री एक्स, बी की जगह पर क्या लिखोगे वो भी थ्री एक्स, क्योंकि देखो ratio of equal sides, equal sides क्या है, इक्वल साइड आपके इसमें ए और बी है और ये दोनों आपके इसमें थ्री की टेबल में आने वाली हैं। तो ए होगा थ्री एक्स, बी होगा थ्री एक्स और जो बेस है वो बेस टू की टेबल में आने वाला नंबर मतलब सी is equals to कितना आपका टू एक्स है। अब आपको ए पता है, बी पता है, सी पता है, इसका sum A plus B plus C आपको थर्टी टू पता है। आप एक्स कैलकुलेट कर लोगे, एक्स की वैल्यू को पुट कर दोगे, फिर herons formula लगाकर आप ट्रायंगल के एरिया फाइंड आउट कर लोगे।
नोट करके देखो और कर कर देखो। अब बच्चों हम आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर, जो कि बहुत ट्रिकी है, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत पूछा जाता है। बच्चों ये बेसिकली हमारा सेकंड टाइप का क्वेश्चन है। इसमें टीचर आपको एक ट्रायंगल देगी, टीचर उस ट्रायंगल की तीन साइड्स आपको देगी और टीचर आपसे पूछ सकती है तीनों में से किसी भी साइड के ऊपर ड्रॉप किए गए परपेंडिकुलर की लेंथ कितनी है, या फिर उस साइड को बेस मानकर अगर ट्रायंगल की हाइट कैलकुलेट की जाए तो वह कैलकुलेट क्या क्या होगी। तो वो हाइट टीचर फिफ्टीन सेंटीमीटर के ऊपर भी कैलकुलेट करवा सकती है, थर्टी सिक्स सेंटीमीटर के ऊपर भी कैलकुलेट करवा सकती है, थर्टी नाइन सेंटीमीटर के ऊपर भी कैलकुलेट करवा सकती है। तो इस क्वेश्चन के अंदर मैं आपको सिखा रहा हूँ कि तीनों के ऊपर हाइट को कैसे कैलकुलेट किया जाए। तो मेरे इस क्वेश्चन के अंदर मुझे परपेंडिकुलर डिस्टेंस या फिर हाइट फाइंड आउट करनी है तीनों साइड्स के ऊपर। तो मैं आपसे चाहूँगा कि एक बार आप पहले इस क्वेश्चन को नोट कर लो, जिसमें ए आपका फिफ्टीन है, बी आपका थर्टी सिक्स है और सी आपका थर्टी नाइन है। देखो अब बच्चों देखो आप ध्यान से, अब आपके पास क्या गिवन है, ए आपका फिफ्टीन सेंटीमीटर है, बी आपका थर्टी सिक्स सेंटीमीटर है और सी आपका थर्टी नाइन सेंटीमीटर है। तो एस क्या होगा, एस है आपके पास ए का, बी का, सी का हाफ सेमी पेरीमीटर। आपने एस निकाला, एस की हेल्प से एरिया ऑफ ट्रायंगल निकाला, आपने ए की जगह एस की जगह फोर्टी फाइव, फिर आपने S minus A, S minus B और एस माइनस सी पुट किया, माइनस करके जो आपके आंसर्स आए फोर्टी फाइव में से फिफ्टीन को माइनस करके जो आंसर आया, फोर्टी फाइव में से थर्टी सिक्स को माइनस करके आपका जो आंसर आया, और फोर्टी फाइव में से थर्टी नाइन को माइनस करोगे तो आपका जो भी आंसर आया उसे आपने यहाँ पुट किया। फिर फोर्टी फाइव को आपने फैक्टर्स में डिवाइड किया और फिर थर्टी को भी आपने फैक्टर्स में डिवाइड किया, फिर नाइन को आपने फैक्टर्स में डिवाइड किया, फिर आपने सिक्स के भी फैक्टर्स बनाए और प्राइम फैक्टराइजेशन बनाने के बाद पेयर्स बनाकर आप नंबर्स को बाहर निकालते चले गए, तो ये आपका एरिया ऑफ ट्रायंगल निकल कर आ गया। तो आप सबसे पहले एरिया ऑफ ट्रायंगल तक पहुंचो, ए पता है, बी पता है, सी पता है, एस निकाला है आपने, एरिया ऑफ ट्रायंगल का आपको फॉर्मूला आता है। इस यहाँ तक ट्रायंगल को आप खुद सॉल्व कर लो। अब बच्चों देखो, अब आपसे कहते हैं कि हाइट या लेंथ अगर आपने ट्रायंगल की पंद्रह सेंटीमीटर साइड के ऊपर निकालनी है तो ये जो एरिया है ये होगा आपके पास में हाफ बेस हो जाएगा आपका पंद्रह, और अगर हाइट इस साइड के ऊपर एच वन है तो हाफ बेस इंटू हाइट मतलब half fifteen into H one is equal to two seventy, और आप इससे एच वन को ईजिली कैलकुलेट कर पाओगे।
देखो बच्चों, तो अब आपने लिखा हाफ, आपने लिखा fifteen into H one is equal to two seventy, तो यहाँ से एच वन निकल कर आएगा आपका two seventy into two upon में कितना आपका फिफ्टीन, ये आपका एच वन निकल कर आ गया। अब आपको हाइट निकालनी है ट्रायंगल की, बेस कितना है आपके पास में थर्टी सिक्स है, तो सेम फॉर्मूला, इसके ऊपर हाइट अगर आपकी एच टू है तो आपके पास में हाफ बेस होगा आपका थर्टी सिक्स, हाइट होगी एच टू और एरिया कितना होगा आपका टू सेवेंटी। जैसे हाफ बेस था फिफ्टीन, हाइट थी एच वन, एरिया था टू सेवेंटी, इस बार हाफ बेस है आपका थर्टी सिक्स, हाइट है आपके पास में एच टू और एरिया है आपका टू सेवेंटी। आप एच टू कैलकुलेट करोगे, कैलकुलेट कर लीजिएगा इसको आप। फिर अब आपसे कहते हैं कि ट्रायंगल की हाइट निकालो जबकि बेस कितना आपका थर्टी नाइन सेंटीमीटर है, तो आप लिखोगे हाफ बेस है थर्टी नाइन, मतलब हाफ बेस होगा आपका थर्टी नाइन इंटू हाइट होगी आपकी H three is equal to two seventy और आप यहाँ से हाइट एच थ्री कैलकुलेट कर लोगे। तो बच्चों आप सबसे पहले अभी तीन हाइट्स कैलकुलेट कर कर मुझे दिखाओ। वीडियो को आप यहाँ पॉज कर सकते हो, फिर उसके बाद आगे का स्टार्ट करते हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट पे आ जाओ। देखो अब आपके पास अगला क्वेश्चन मैंने आपको दिया है जो कि बहुत ईजी है। हमसे कहते हैं साइड्स एक ट्रायंगुलर फील्ड की, दो मिनट ध्यान से समझना। फर्स्ट साइड है forty one metre, second side है फोर्टी मीटर और थर्ड साइड है आपके पास में नाइन मीटर। तो आप इसमें ए पता है, बी पता है, सी पता है, आप बड़े आराम से area of triangle find out कर लोगे। इतना आप निकाल दोगे, ये एरिया आपका मीटर स्क्वायर में निकल कर आएगा। अब आपसे कहते हैं find the number of rose beds, each rose bed requires nine hundred centimetre square. तो बच्चों ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसको ना थोड़ा ध्यान समझना। इसको मैं एक बार आपको सिखाता हूँ कि आपका जो भी एरिया निकलेगा वो कुछ मीटर स्क्वायर में निकलेगा, तो आप उस जो भी आंसर निकलेगा उसको एक हंड्रेड और एक और हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आंसर आपका सेंटीमीटर स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने एरिया ऑफ ट्राइंगल निकाला, Area of triangle metre square में निकलेगा, उस आंसर को हंड्रेड इंटू हंड्रेड कर दोगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। अब आपके पास में फील्ड का एरिया भी सेंटीमीटर स्क्वायर में और रोज़ बेड का एरिया भी सेंटीमीटर स्क्वायर में। अब इतनी बड़ी फील्ड के अंदर बहुत सारे रोज़ बेड लगेंगे तो नंबर ऑफ रोज़ बेड्स होंगे, जो भी फील्ड का एरिया निकल कर आया उसको आप डिवाइड कर दोगे किससे, नाइन हंड्रेड से, तो आपका फाइनल आंसर इजीली निकल कर आ जाएगा कि कितने रोज़ बेड्स की आपको रिक्वायरमेंट है। कॉन्सेप्ट क्लियर, एक बार कर कर देखो।
अब देखो बच्चों, अब हमारे पास आता है क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि अगेन एक very important and very tricky question. देखो हमसे कहते हैं कि perimeter of a triangle is fifty centimetre, मतलब तीन साइड्स का सम फिफ्टी सेंटीमीटर है, इतना समझ में आता है। देखो टीचर क्या कहता है, one side of triangle is four centimetre. अब तो बच्चों क्या समझते हैं कि फोर सेंटीमीटर साइड है, लेकिन देखो बच्चों ये फोर सेंटीमीटर पर बंद नहीं हो गया, ये फोर सेंटीमीटर से आगे चल रहा है। देखो क्या लिखा है, फोर सेंटीमीटर लॉन्ग। तो one side of a triangle को बच्चे गलती से फोर सेंटीमीटर मान लेते हैं, वो गलती मत कीजिएगा। One side of a triangle is four centimetre long than smallest side. इसका मतलब है ये सेंटेंस हमेशा पूरा पढ़िए। एक साइड किसी ट्रायंगल की फोर सेंटीमीटर बड़ी है स्मॉलेस्ट साइड से, तो कोई भी स्मॉलेस्ट साइड होगी उससे फोर सेंटीमीटर बड़ी आपकी एक और साइड है। Third side is six centimetre less, third side six centimetre less है than twice the smallest side. Smallest side के ट्वाइस से सिक्स सेंटीमीटर लेस आपकी थर्ड साइड है। और टीचर कहता है कि आप इसका एरिया कैलकुलेट करो। बच्चों बड़ा आसान तरीके से मैं आपको सिखाऊंगा, पहले एक बार क्वेश्चन को समझो। ट्रायंगल का पेरीमीटर गिवन है, हमसे कहते हैं कि एक साइड शॉर्टेस्ट साइड से फोर सेंटीमीटर लॉन्ग है, एक और साइड शॉर्टेस्ट साइड के ट्वाइस से सिक्स सेंटीमीटर लेस है। बस ये दो चीज़ें आपने अपने दिमाग के अंदर रखी। देखिएगा तो स्मॉलेस्ट साइड अगर आपकी एक्स है तो एक साइड इस स्मॉलेस्ट साइड से फोर सेंटीमीटर लॉन्ग है और तीसरी साइड इस स्मॉलेस्ट साइड के डबल से सिक्स सेंटीमीटर लेस है। क्लियर हो गया। तो एक है आपके पास अगर एक्स, ये स्मॉलेस्ट साइड है, बी आपके पास इस स्मॉलेस्ट साइड से फोर सेंटीमीटर लॉन्ग है और सी आपके पास इस स्मॉलेस्ट साइड के ट्वाइस से सिक्स सेंटीमीटर लेस है। अब बच्चों देखो, अब आपको ए पता है एक्स, बी पता है एक्स प्लस फोर, सी पता है two x plus two x minus six. A का, बी का और सी का सम भी आपको पता है क्योंकि वो पैरामीटर है और वो आपका फिफ्टी है। तो आप ए बी सी की वैल्यू पुट करेंगे, एक्स को कैलकुलेट करेंगे, फिर आप ए की वैल्यू निकालेंगे, आप बी निकालेंगे, सी निकालेंगे और herons formula लगाकर आप एरिया निकालोगे। तो जल्दी से करके दिखाओ, इस वाले नोट को अभी मत देखो, इस ट्रायंगल का एरिया मुझे आप फिफ्थ का निकाल कर दिखाओ। ठीक है। अब बच्चों देखो कुछ इंपॉर्टेंट बात समझो, वन मार्कर क्वेश्चन आता है एग्जाम के अंदर और इतना शॉर्टकट सिखाता हूँ आपको। टीचर कहती है कि हर साइड अगर किसी ट्रायंगल की डबल कर दी जाए, if each side of a triangle is double, तो एरिया कितना होगा। तो बच्चों याद रखो एरिया इसका टू इंटू टू टाइम्स हो जाएगा।
मतलब टीचर ने अगर एरिया निकाल कर आपको दे दिया टेन सेंटीमीटर स्क्वायर तो और कह दिया साइड डबल हो गई है, तो एरिया नया जो होगा टेन के मल्टीप्लाई में टू इंटू टू आ जाएगा, मतलब फोर्टी सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया आपका बन जाएगा। टीचर ने एरिया निकाल कर दिया कि भाई टीचर आपसे कहती है कि if the area of a triangle is fifteen centimetre square and each side is a double, her side को डबल कर दिया गया, तो न्यू एरिया क्या होगा, वो जो पुराना एरिया है उसके मल्टीप्लाई में टू को दो बार मल्टीप्लाई करोगे, टू इंटू टू मतलब fifteen into two into two मतलब फिफ्टीन फोर ज़ा sixty, sixty centimetre square area बन जाएगा। हो सकता है टीचर इसको डबल ना बोले और हो सकता है टीचर आपसे कह दे कि अगर हमने हर साइड के ट्रायंगल को हमने ट्रिपल कर दिया है तो ट्रिपल कर देगी टीचर तो एरिया हो जाएगा आपके पास में जो भी पुराना एरिया था उसके मल्टीप्लाई में जैसे पहले टू इंटू टू आता था, अब आपका ट्रिपल कर दिया तो थ्री इंटू थ्री आ जाएगा। मतलब पहले एरिया अगर टीचर ने निकाल कर आपको टेन दिया है तो अब आपका जो नया एरिया साइड्स को ट्रिपल करने की वजह से बनेगा वो बनेगा टेन के मल्टीप्लाई में थ्री इंटू थ्री। ठीक है, तो ये ना आप एक वन मार्कर आता है तो आप इसे वन मार्कर के अकॉर्डिंग ही याद रख लो आप, तो इनको नोट कर लो, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखो बच्चों, एक बहुत ट्रिकी क्वेश्चन मैं आपको सिखा रहा हूँ। ये question teachers as it is देती हैं, मैक्सिमम स्कूलों के अंदर टीचर्स ये क्वेश्चन कराती हैं और जिन स्कूलों में छुड़वा देती हैं क्वेश्चन आपके पास में उसके बारे में मैं कह नहीं सकता। तो जिन स्कूलों में क्वेश्चन कराया जाता है तो मैक्सिमम टीचर्स का फोकस होता है कि इस तरीके के इसी क्वेश्चन को सिखाया भी जाए और क्लास में कई बार टेस्ट में भी दे दिया जाए। तो समझो, टीचर आपसे बोलेंगे कि एक ट्रेपीजियम है जिसकी पैरेलल साइड्स आपको गिवन होंगी और नॉन पैरेलल साइड्स आपको गिवन होंगी और एरिया ऑफ the trapezium पूछा जाएगा। यही क्वेश्चन होगा एज it is. तो बेसिकली क्या है, वैल्यूज चेंज हो सकती हैं बस, केवल क्वेश्चन क्या होगा, पैरेलल साइड्स आपको गिवन है एक फोर्टी और एक फिफ्टी सेवन और नॉन पैरेलल साइड्स आपको गिवन है एक है ट्वेंटी सिक्स और एक ट्वेंटी फाइव। तो आप सबसे पहले एक ट्रेपेजियम ए बी जिसके पैरेलल एक साइड होगी सी डी, तो ए बी सी डी आप सबसे पहले एक ट्रेपेजियम बना लो। सबसे पहले आप फिगर को ड्रॉ करो, A B C D is a trapezium, या आप ए बी सी डी एक ट्रेपेजियम आप बना लो। जब आपका ट्रेपेजियम बन जाए तो उस ट्रेपेजियम की एक साइड को फोर्टी और उस फोर्टी के पैरेलल जो साइड है उसको आप फिफ्टी सेवन, यहाँ डी से लेकर सी तक पूरा फिफ्टी सेवन आप मार्क कर दो, ठीक है। और जो नॉन पैरेलल साइड है उसे आप ट्वेंटी सिक्स और एक और एक को ट्वेंटी फाइव भी आप मार्क कर दो। अभी बीच में ये कंस्ट्रक्शन मत कीजिएगा, सिर्फ trapezium A B C D बनाइएगा।
अब बच्चों देखो, बहुत छोटा सा तरीका है, ट्रेपीजियम का क्वेश्चन है। पहले उसे पैरेलल लाइन ड्रॉ करने से हम उसे एक पैरेललोग्राम और एक ट्रायंगल में ब्रेक करेंगे। तो हम क्या करेंगे, बी से एक पैरेलल लाइन ड्रॉ करेंगे बी ई, ये पैरेलल होगी किसके, ए डी के। तो बी ई पैरेलल टू किसके होगी आपके पास में, ए डी। तो आपकी बी ई इस ए डी के पैरेलल है। तो आपने ड्रॉ करा B E which is parallel to A D, तो ड्रॉ करा B E which is parallel to A D, और फिर आपके पास में ये पूरा ए बी ई डी एक पैरेललोग्राम बन गया। अब सुनो, आपका ये जो बी ई है, क्योंकि ये पैरेललोग्राम बन गया है तो बी ई ए डी के इक्वल होगा। ये ट्वेंटी सिक्स है तो ये भी कितना होगा, ट्वेंटी सिक्स होगा। ये ए बी अगर आपका फोर्टी है तो ए बी के सामने जो डी ई है, वो ए बी के सामने जो डी है वो भी कितना होगा आपका, फोर्टी होगा। तो ए बी के सामने डी ई भी कितना है, फोर्टी। पूरा डी सी कितना है आपके पास में, फिफ्टी सेवन। तो इस फिफ्टी सेवन में से आप फोर्टी को माइनस करोगे, सेवनटीन आपके पास में ई सी निकल कर आ जाएगा। तो पहले इतनी फिगर को आप ड्रॉ करके नोट कर लो, मैं दोबारा समझा देता हूँ। सबसे पहले साइड ए बी है, उसके पैरेलल साइड डी सी है, ये फोर्टी है और ये फिफ्टी सेवन है। नॉन पैरेलल साइड ट्वेंटी six है और ट्वेंटी फाइव है। आपने इस ट्वेंटी सिक्स साइड के पैरेलल एक साइड को ड्रॉ करा तो ये भी ट्वेंटी सिक्स हो जाएगी। फोर्टी के सामने वाली साइड पैरेललोग्राम की डी है वो भी फोर्टी हो जाएगी। तो डी से ई कितना है, फोर्टी। बाकी का जो रिमेनिंग पोर्शन है आउट ऑफ फिफ्टी सेवन वो है सेवनटीन, तो ई सी कितना हो गया आपका, सेवनटीन बन गया। तो इतना आप पहले ड्रॉ करके मार्क कर दो। Very good. अब देखो बच्चों, अब आपने क्या करना है, इसमें से ट्राइंगल ही उठाकर अलग कर दो। ये ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी फाइव और सेवनटीन वाला जो ट्राइंगल है इसको उठाकर आप अलग कर दो। तो आपने क्या करा, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी फाइव और सेवनटीन वाला ट्राइंगल उठाकर आपने अलग कर दिया। उस ट्राइंगल पर एक परपेंडिकुलर आपने एच बना दिया। अब आपको ए पता है, आपको बी पता है और आपको सी पता है। तो आपको ए पता है, बी पता है, सी पता है, तो ए बी सी मार्क करो। आप आराम से जानते हो, आप एस निकाल सकते हो। एस पता होगा तो एरिया ऑफ the triangle निकाल सकते हो। Herons formula से आप इतना कर सकते हो। तो area of triangle is equals to S, S minus A, S minus B, S minus C आप लिख सकते हो। ट्राइंगल का एरिया कितना होगा आपका, हाफ बेस इंटू हाइट। तो half base into height, half seventeen into H is equals to जो भी आपके पास आंसर निकला, प्राइम फैक्टराइजेशन की सॉल्व किया आपने और आपने ईजिली इससे एच निकाला, वो ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर निकल कर आ गया।
अब ट्रेपीजियम का एरिया होता है आपके पास में बहुत सिंपल, हाफ जो भी आपको टीचर ने पैरेलल साइड्स दी हैं, तो पैरेलल साइड्स कौन सी दी हैं, ए बी और सी डी। तो एरिया ऑफ ट्रेपीजियम होता है हाफ पैरेलल साइड्स का सम इनटू हाइट। तो ये होता है आपके पास में हाफ जो भी आपकी पैरेलल साइड्स हैं, पैरेलल साइड्स हैं ए बी और सी डी, इनका सम इनटू हाइट। तो हाफ पैरेलल साइड्स में आपने पहले फोर्टी लिखा, फिर सी डी की जगह फिफ्टी सेवन लिखा और हाइट आप यहाँ से कैलकुलेट कर कराए थे। ईजिली आपने इसका एरिया निकाल दिया। एग्जाम में बहुत सारे बच्चे ट्रेपीजियम का क्वेश्चन ये छोड़ कर आते हैं। आप अगर छोड़ कर आए तो मैं आपकी पिटाई लगा दूंगा, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने आपको बहुत दिल से सिखाया है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है और आपको इसकी खूब प्रैक्टिस कर लेनी है। तो बच्चों नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉर्म है, आप लोग अपनी अगली क्लासेस के लिए हमारे को ज्वाइन करोगे, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करोगे और हम अपनी ऑनलाइन क्लासेस में आपको welcome करेंगे। Thank you so much, all the best.